चाहें चल रही है, जिस तरह से तारीफे हो रही है maior भाई मैं तो हेरान हhou करना कि काश के हमारे पॉस पास भी कोई इस तरह का लेडर हो जो के हमारी नुमाइदगी करे वर्ल्ड बाउल्ड के अंदर जाकर हमारा भे सीना चोड़ा हो जिस तरह पार्लेमेंट सबसे बड़ा इधारा होगा पार्लेमेंट से छोट पार्लेमेंट से सक्पिचाली कुछ भी नहीं है लेकिन आप क्या क्या है आप करें कि हमारा Constitution कुरान और Holy Quran और सुनना है तो अगर आपना Constitution Holy Quran और सुनना है और उसके बाद आपने अपना ये National Assembly भी बनाया हुआ है तो जो भी आदमी Holy Quran और सुनना को जानता है वो अगर ये कह दे कि National Assembly से बना हुआ अब आपको मैं ऐसे समझा देता हूँ हमारे यहां देखे क्या हिंदों में क्या था हमारी जो संस्कृति यह उसमें शादी जो थी वह एक मैरेज का मतलब था कि union of male and female forever they did not know the concept of divorce तलाग का concept हमें नहीं पता था तो हमारे क्या हुआ उनीच सो चपन में हमारी सरकार ने हमारे पार्लेमेंट ने एक लॉल आया है तो कहते है हिंदू marriage act हिंदू marriage act में उन्होंने का कि अब हिंदूों में भी तलाग होगा हमारी लोग बहार रहा है हमारे यह तलाग का concept नहीं है आप कैसे law बना रहे हो आप हमारे वेदिक law में interference कर रहे हो लेकिन पार्लेमेंट ने का no nothing doing आपने law बना दिया अब आपका वेदिक law में अगर interference है तो आपको accept करना पड़ेगा because हमारे पास law बनाने की असीन सकती है क्या आप ऐसा law कोई बना सकती है आपकी पार्लेमेंट को ऐसा law बना सकती है नहीं मतलब कि इसी वज़त से हम आगे नहीं चल पा रहे हैं बही जमूरिया आएगा कहां से जब आप इसलाम में से political power निकालेंगे तब ही जमूरिया बनेग को गवर्न करती है तो फिर उसमें यूरोप में क्या हुआ कि यूरोप ने इस बाइबल में से political power निकाल दिया और जो political power निकालना उसी से समीधान बना उसी को constitutional governance कहते है तो अब आप जब तक आपके हां के लोग ये नहीं मानेंगे कि पार्लेमेंट सुप्रीम है तक आपके यहां पे यह सब problem चलती रही क्योंकि आप क्या power कौन है यह पार्लेमेंट powerful है या मौलाना मुफ्ती साहब है powerful है वो कह देंगे कि यह law तो Islam के against में है लोग आकर कि उस law को फाल के फिक देंगे कि इस law को मानते ही नहीं है जब law को मानोगे नहीं तो वो law कहां से ना law तो तब करते नहीं है या तो समझना नहीं चाहते या उन्होंने अपने ब्रेंट पर ताले लगा दी अगर आप constitutional governance चाहते हो तो constitutional governance की शुरुआत का first step है secularization that means taking away political power from the religious book and constituting a human made government document जिस वो constitution कहते है और constitution कैसे बनेगा अरबों का constitution तो कुरान हो सकता है पर इंडियन का constitution कुरान कैसे हो जाएगा नहीं हो सकता तो मैं फिर से आपसे बात करहा हूँ कि आपके constitution is a flawed book यह जब तक रहेगा तब तक आपके आपे यही खाना जंगी यह power वो power यही रहेगा क्योंकि किसी एक के पास power ही नहीं है सब के पास थोड़ा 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 पावर दे दिया और सब अपने वो उस देश का सबसे बड़ा document हो हमारा constitution of India वेदिक जो document है उससे भी बड़ा है constitution of India चाहे तो वेदिक provision को amend कर सकता है हमारा topic एक तरफ से था हम दूसरी तरफ निकल गए है हमारा topic जो था वो इजिट के ने हवाले चाहा था नहीं दूसरी तरफ नहीं लिख ले मैंने आपको इजिप का constitution पढ़के सुनाया आप Egyptian बने तो Egyptian चीक चीक के चिला रहा है कि Egyptian हमारी हजारों हजारों साल की संस्कृति है आप अपनी संस्कृति को पीचे दवाने पर तू ले हुए हो तो आप आप कहरों कि Egyptians क्यों इजिप्शन जब Indians को देखता है तो दो civilization बात करते हैं वो भी समझते कि यह हजारों हजारों साल के हैं और हम भी हजारों हजारों साल से हैं हमारा Egyptians के साथ इराकियों के साथ trade कोई इसलाम के पहले इसलाम के बाद नहीं चुआ हमारे अर्वों के साथ पुरी इसलामिक हैं भाई Mesopotamian civilization Sumerian civilization के समय में trade हुआ करते थे एरब्स यहां आते थे हम वहां जाते थे चुकि लोगों को शिप्टों आती थी ना लोग उससे का commerce और यह सब थोड़े बंद कर दिये थ वो कहते ना तेरी दौलत अभी नहीं नहीं है हम तो खांदानी रईस हैं तो यह दो खांदानी रईस बात कर रहे होते हैं समझ रहा है तो वह इस तरह के से देखते हैं इंडिया को बिल्कुल से अब शेख भाई आपने जो बात किये सिक्कों की तो वहाँ पर मुझे सिक्के भी मिलेते हैं वहाँ पर और भी बहुत सारी चीज़े हैं जिने मैंने अभी तक रिवेल नहीं किया और ना बताया उडिया उडिया उसको यकीन करें के बहुत यूनिक यूनिक में रिलेशन बैटर हो गए हैं तो रिलेशन तो पहले से बैटर थे अभी वो नहीं सोचे नहीं मुस्तक्बिल के तरफ जा रहे हैं नरिंदर मुझे कहां कि जो स्पीच है वो पाकिस्तान के अंदर बहुत ही जादा वाइरल हो रहा हमारे एक्स प्राइम मिनिस्टर इमरान पागिस्तान के जांसे में फाकिस्तान के तरमयां बातें नहीं करेंगे हम अपनी डिवैलमेंट के तरफ जाएँगे जो निरंदर मुझे का ऐन्से तो पाकिस्तान के अंदर बहुत जादा वाइरल हो रहा है इस स्पीच के बारे में जब आप सुनते हैं और इस तरह distill जब लोग किस तरह किस पीजिस करते हैं जी बताएगा इस बाद में देखे चाती चौड़ी होती है सच बात है मैं जब यूरोप में था ना तो जर्मनी जब मोदी जी का राही शुरू आता मुझे यह हीट फील होनी शुरू हो गई थी कि वर्ल्ड यूरोप इसको रिगनाईज क अच्छा कर रहे थे अभी तो उन्होंने बताया कि उनके हो मिनिस्टर से उनके फॉरेंड मिनिस्टर से उनके टीवी चैनल पर पूछा गया कि एक बात बताईए इससे में दुनिया का बेस्ट फॉरेंड मिनिस्टर कौन है और लीडर कौन है उसने का बेस्ट फॉरेंड मि कहानी आपकी कहानी है हमारी कहानी पाकिस्तान की कहानी है हमारी कहानी दुनिया की हम अलग नहीं मांगे किसी तो जब अगर हम ग्रो हो रहें न तो आपको फील होगा कि हम भी ग्रो हो रहें ये तो जब आपको फील बुरा तब होगा जब हम तो ग्रो कर जाएं और आपको तो आपको लगेगा यार हम दबे कुछले लोग हैं लेकिन जब हम करेंगे तो हम अगर आप एक नॉर्मल स्टेट बनते हैं तो आप देखिए इस्लामी कोलेट के साथ इंडिया का क्या रिलेशन है सीरिया की मदद हिंदुस्तान हर समय करता है पिछले दस साल से वह खाना जं िंदुस्तान है उनको इरा हम हमेशा लगनते हैं तर्की की में जब दुनिया की लगता है लो पैर चूत है मैं अगरी कर रहा हूं आप किसी के कनपटी पर घं लगा के कौह कि मुझे संहान दो, या तो आप किसी के लिए ऐसा करो कि वह संहान इसे करते हैं अगरेजी मैं इधर यू कमांड रिंपेक्ट और यू बेमांड रिंपेक्क्ट मोधी जी इस अडोट सब लोग उन admir है हैं सबको लगता है यार यह आद्वी मेरा भी विकास करेगा और उनकी फिलोसोफी चल रही है जिस तरह से तारीफे हो रही है भाई मैं तो हैरान हूं कि काश के हमारे पास भी को इस तरह का लीडर हो जो के हमारी नमायंदगी करें वर्ल्ड वाइल के अंदर जा कर और हमारा भी सीना चोड़ा हो जीससरे हिंदुस तानियों को होता है भाई आप लोग को यकीन करें कि ऐसे लिडर सालों में नहीं सदियों में पैदा होते हैं जिस सरह कि अभी मैं यकीन करें कि मैंने रिसर्च की नरेंदर म इस तरह के होता था बंदा, इस तरह का महराजा आया, जिसमें दुनिया की civilization को change कर दी, वो है नरेंदर मोदी, ये कीम करने के आप लोग को बहुत खुश किसमत है, इस तरह के लीडर मिला है, बहुत जबर्दस। मैं एक चीज़ कहुँगा, देखिए, खुश किसमत सिर्फ हम ने, चुकि हम आपको अपने से पढ़ाया नहीं मानते, हम आपको अपने नहीं मानते हैं, चीक है न, तो मैं फिर बहुत कहुँगा, मोदी जी की पार्टी का जो लाइन है, बीजेपी का तो न, मोदी जी का जो मानते हैं, इसलिए वो मेरे प्राइम मिनिस्टर है, अगर पाकिस्तान के लोग अपनी कल्चर और हिस्ट्री को मान लें, तो मोदी जी आपके प्राइम मिनिस्टर है, वो आप की बाते कर रहे हमारे ट्रडिशन, हमारे कल्चर, हमारे हरिटेज की बाते कर रहे हैं, तो मानन तुर्क तो घोड़े खाते हैं आपके घोड़े खुल जाएंगे घोड़े खाने में आप मानने तो अपना जिस दिन मान लेंगे कि यह सिविलाइजेशन एक थी हरपा मोहन जुदालों जो है वो हर्याना पंजाब कर्थल कहा गुजरात तक पहला हुआ है लोथल में आप मानने कि आपको भी अपना ही लीडर दिखेगा बात तो मानने की है बस और मैं आपको बताओं कि गिलगित के बारे में एक विसेट्स की गई वहाँ पर कुछ लोग ना हमारे बना रहे थे गर बनाते बनाते उन्होंने सेवरिज लाइन निकालने थे सेवरिज लाइन को जब होदा गया तो यकीन करो कि शेवरिज लाइन पुराने जमाने की ये कोई हजारों साल पुराने की सिवलिज लाइन थी और वो आज की जदीश सिवलिज लाइन सेना उनको मात देती है इतनी वसी और उस इलागे के अंदर रीसेर्स данी की गई बाइर से अंगरेज लोग भी आई थे उस इलाके को साइड़ किया गया, उन्होंने बताया, यह जिनसे गिलगित की सेड्बलेजिशन है, यहां पर बताती है, और मैंने जैसे आपको बताया कि वहां पर सिकें भी मिले, सिकों के तस्वीर भी में रिपा पड़ी वी है, वहां पर जो संस्क्रिट जो उबान में हिंदूइजम और यकीन करो कि वहां के लोग इस चीज मानने को त्यार नहीं थे लेकिन उस अंग्रेज ने जिस सरह बता है कि मेरी हजारों साल की रिस्टेश वो वीडियो भी मेरे पढ़ी है लेकिन कुछ security issues के वो वीडियो मैं दिखा नहीं पाऊंगा आप लोगों को तो खेर यह मैं बता रहा हूँ on the camera बहुत बड़ी responsibility लेका बता रहा हूँ यह चीजे और उसने बताया कि हिंदूइजम आज से नहीं है कोई सतर हजार साल पता नहीं कितने साल उनका दुनिया बनने से दुनिया बनने के साथ ही यह मजभ भी चलता हुआ रहा तो यकीन करें जान करना एक खुशी भी कि भाई हिस्ट्री पाता चल गी अपनी बस अपनी यह आपने का आना मुझे बहुत खुशी हुए क्योंकि हमारी इस जर्मनी वेस्ट जर्मनी भी अलग हुए ते पर हो गए ना जर्मन तो थे ना हम सब भारती है बात तो खतब हो गई अब थोड़ी सी थोड़ी सी कन्फ्यूजन है आप जैसे यंग बच्चे आया मुझे बहुत उमीद है आप जैसे लोगों से बस अपनी आजिनिटी ब मुझे बहुत खुशी हुई और मैं यहीं उमीद करूँगा कि यह वीडियो वाइरल हो और ज्यादा से ज्यादा लोग देखा है मुझसे अब आपको सुनें बिल्कुल सभी बहुत शुक्रिया आपका मुझे टाइम देने के लिए और हीकिन करें 28 मिट होगे मुझे तो प अपने फैन बना लिया है तो इस वीडियो के एक्षिताम करते हैं तो एक्षिताम से पहले अगर कोई मैसीज देना चाहेंगे हमारे ओडियंस को अगर कोई पैगाम है आपके तरफ से तो वो जरूर दें ताकि आपके पैगाम से चंद लोगों के जिंदगी बदल सकती है इसना कोँगा मजभ नहीं सिखाता आपस में बैर रखना आप अपनी कल्चर और रिलिजन में अंतर करना सीख जाईए जैसे मैंने आपको एजिप्ट का कॉंसिचूशन पढ़के सुना दिया सारी दुश्मनिया खतम हो जाएंगी यह जो किता है यह दुनिया का सबसे से बड़ा मानफताफ से बड़ा कुछ नहीं बहुत शुक्रिया अब शेख भाई अब शेख भाई आपका टाइम देने का बहुत शुक्रिया आप फिर से आईएगा हम मैं अपनी ओडिया